Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम bankevra भाग 1 का एक कविता पढ़ेंगे, झारखंड वंदना। और इस झारखंड वंदना कविता के लेखक हैं मृत्युंजय नाथ शर्मा। झारखंड वंदना कविता के लेखक कौन है? मृत्युंजय नाथ शर्मा। तो चूंकि कविता बहुत लंबा है, पूरा कविता नहीं पढ़ेंगे, कविता का लाइन बाय लाइन हिंदी अनुवाद करेंगे और जो भी कठिन शब्द है उसका भी अर्थ जानेंगे और अंत में क्विज भी लगाएंगे, जिससे हमको ये पता चलेगा कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले पूरा शब्दार्थ देखते हैं। बहुत ज़्यादा शब्दार्थ नहीं दिया गया है। पहाड़, पहाड़ को पहाड़ कहते हैं nagpuri में, ऊंचा पहाड़। मुड़हर, झारखंड में तीन ठिन मुड़हर पहाड़ है। झारखंड में तीन ठिन कहते हैं जगह को। झारखंड में तीन जगह मुड़हर पहाड़ है। कहाँ कहाँ है? सुतियांबे, खुखरा और नगर सिसई में। कहाँ कहाँ है झारखंड में तीन मुड़हर पहाड़, ये प्रश्न पूछ सकता है। तो सुतियांबे, खुखरा और नगर सिसई में है तीन मुड़हर पहाड़, जहाँ पर नागवंशी राजाओं ने अपनी राजधानी बनाई थी। तो यहाँ तक आप समझ गए। और आपको और एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना दे देते हैं कि जो मेरा nagpuri Test Series है वो अब मेरा ऐप जो है स्टडी प्री क्वेश्चन ऐप, उस पर भी उपलब्ध है। वहाँ से आप टेस्ट को खरीद सकते हैं और बाकी जो भी nagpuri का स्टडी मटेरियल है वो साथ में आपको फ्री दिया जा रहा है। तो आपको ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ऐप को डाउनलोड कीजिए और Test Series से जुड़ जाइए। वहाँ पर एक डेमो टेस्ट भी दिया हुआ है, उसको भी आप दे सकते हैं और आपको ये पता चलेगा कि मेरा कहाँ पर कमी हो रहा है, नहीं हो रहा है। तो जल्दी से ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और Test Series से जुड़ जाइए। चलिए शुरू करते हैं। झारखंड प्रदेश परे हीरा मणि मोती बरे। देखिए इस, इस कविता को के बारे में थोड़ा सा बता दें कि यहाँ के झारखंड के एक एक जगहों को, महत्वपूर्ण स्थलों के बारे में, महत्वपूर्ण लोगों के बारे में बतलाया गया है। तो हम बहुत डिटेल में नहीं जानेंगे क्योंकि जो लिखा हुआ है उससे ज़्यादा डिटेल में जानेंगे तो फिर इसको पढ़ाने का कोई मतलब नहीं हो जाता। आप झारखंड जीके में जान सकते हैं, सीख सकते हैं बाकी चीज़ें, लेकिन यहाँ हम बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं बताने वाले हैं क्योंकि फिर इसका कोई मतलब नहीं रह जाता है, आप यहाँ से भटक जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। झारखंड प्रदेश परे हीरा मणि मोती बरे। झारखंड प्रदेश में क्या है? हीरा मणि मोती बरे, झकमक करे घरे घरे, जय जय नागपुरे। ए भाई पारसनाथे पारस के पहाड़ रे, जय जय नागपुरे। उसके बाद धुन है। देखिए झारखंड प्रदेश परे हीरा मणि मोती बरे। झारखंड प्रदेश में क्या होता है? हीरा मणि और मोती। बरे कहते हैं जलना को या च-, चमकना को। बरे जलना या चमकना। तो क्या बोल रहे हैं? झारखंड प्रदेश में हीरा मणि और मोती चमकता है, जलता है।
झकमक करे घरे घरे जय जय नागपुरे। क्या बोलते हैं कि घरे घर में, घर ही घर में क्या करता है, नाग हीरा मणि मोती चमकता है और घर घर क्या करता है, नागपुर का एक एक घर झकमक झकमक करता है, झिलमिल झिलमिल करता है और चमकता है। ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। ए भाई पारसनाथे पारस के पहाड़े रे जय जय नागपुरे। फिर कवि क्या कहते हैं, ए भाई यहाँ पर पारसनाथ में पारस का पहाड़ भी है। पारसनाथ का पहाड़ आप जानते हैं गिरिडीह में है, जो कि जैनों का प्रमुख तीर्थ स्थल है। तो उसके बारे में बता रहे हैं कवि कि यहाँ पर पारसनाथ पहाड़ भी है और ऐसे झारखंड की, ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। आगे है नागवन, नागवंश अवतरे फनी मुकुट नरवरे सुतियांबे गढ़े मुढ़हरे रे जय जय नागपुरे। देखिए नागवंश अवतरे फनी मुकुट नरवरे, यहीं पर नागवंश का अवतरण हुआ था, नागवंश अवतार लिए थे। फनी मुकुट नरवरे, नरवरे कहते हैं कि श्रेष्ठ नर, नरवरे का अर्थ होता है श्रेष्ठ नर या उत्कृष्ट आदमी, बहुत ही अच्छा आदमी। तो यहीं पर नागवंश का अवतरण हुआ था और फनी मुकुट जैसे, फनी मुकुट राय जैसे क्या हुए थे, श्रेष्ठ नर का यहाँ पर अवतरण हुआ था। सुतियांबे गढ़े मुढ़हरे रे, और वहाँ क्या है, सुतियांबे गढ़ में मुढ़हर है। कहने का अर्थ है कि ना फनी मुकुट राय जो है ये इन्हीं ने नागवंश की स्थापना की थी और इन्होंने किसको अपना राजधानी बताया, बनाया था, सुतियांबे को। नागवंशों की प्रथम राजधानी सुतियांबे थी और नागवंश की स्थापना किसने की थी, फनी मुकुट राय ने। तो कवि यहाँ पर बतलाना चाह रहे हैं कि यहीं पर नागवंश का अवतरण हुआ था और यहीं पर क्या फनी मुकुट राय जैसे क्या श्रेष्ठ आदमी, श्रेष्ठ नर, उत्कृष्ट आदमी का यहीं पर अवतरण हुआ था और यहीं पर सुतियांबे गढ़ है जिनको उन्होंने अपना राजधानी बनाया था, जो कि तीन मुढ़हरों में से एक है सुतियांबे। जय जय नागपुरे, और ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। रामगढ़ रामनगरे राम रेखा धाम परे, रामचंद्र प्रभु लीला करे रे। रामगढ़ में, रामनगर में और रामरेखा धाम में, यहाँ पर क्या क्या है, रामगढ़ है, रामनगर है, रामरेखा धाम है। ये सारी जगह कहाँ है, झारखंड में है, जहाँ रामचंद्र प्रभु क्या करते हैं, लीला करते हैं। रामरेखा धाम कहाँ है, तो सिमडेगा में है, याद रखिएगा। तो यहीं पर रामगढ़ है, रामनगर है, रामरेखा है, जिस पर रामचंद्र प्रभु क्या करते हैं, लीला करते हैं। ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। जगन्नाथ परे विश्वनाथ शाही ठाकुरे, गणपत सिखाई गणपत भिखारी सहकारे रे जय जय नागपुरे।
यहीं पर जगन्नाथ में, जगन्नाथपुर में विश्वनाथ शाही ठाकुरे गणपत, गणपत कह रहा है पांडे गणपत राय को, और भिखारी किनको कह रहा है? शेख भिखारी को कह रहा है। तो ये लोग क्या किए थे? अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह में भाग लिए थे। तो ये क्या कवि कह रहे हैं कि यहीं पर जगन्नाथपुर में विश्वनाथ शाही, पांडे गणपत राय और शेख भिखारी, सहकार्य कहते हैं साथ में काम करने को, साथ में काम करने वाले को सहकार कहते हैं। सहकार्य कह रहे हैं कि सब मिलके साथ में काम किए थे। विश्वनाथ शाही ठाकुर, गणपत भिखारी, गणपत राय, पांडे गणपत राय और शहीद शेख भिखारी, इन लोगों ने क्या किया था? सब साथ में मिलके काम किया था, साथ में मिलके लड़ाई किया था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में। ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। तो आप समझ गए होंगे कि कवि क्या कहना चाह रहे थे कि यहीं पर जगन्नाथ में विश्वनाथ शाही, पांडे गणपत राय और शहीद शेख भिखारी साथ में लड़ाई लड़े थे। ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। कोयल कारो शंखा तीरे सोन रेखा दामोदरे, छिनमाया माता के मंदिरे रे जय जय नागपुरे। ए भाई लुगु गिरी गगारी पैनारे रे जय जय नागपुरे। देखिए यहाँ पर अच्छे से समझिएगा, पहला लाइन में क्या किया है, नदी का नाम आया है। कोयल कारो शंखा तीरे सोनरेखा दाम दामोदरे। यहीं पर कोयल नदी है, कारो नदी है, शंख नदी है और सोनरेखा और दामोदर नदी है। इसी नागपुर में कोयल नदी है, कारो नदी है, शंख नदी है और सोनरेखा और दामोदर नदी है, नदियां हैं। छिनमाया माता के मंदिरे रे, और यहीं पर क्या है, माँ छिन्न मस्तिष्का का मंदिर है, जो कि दामोदर और भेड़ा नदी या भैरवी नदी के संगम पर स्थित है, आप लोग को पता होगा। तो क्या बोल रहे हैं कवि कि यहीं पर कोयल, कारो, शंख, स्वर्णरेखा और दामोदर नदी है और यहीं पर माँ छिन्न मस्तिष्का का मंदिर, यानी कि सर से धड़ से अलग है, मूर्ति है वहाँ पर छिन्न मस्तिष्का में वो मंदिर है। जय जय नागपुरे, और ऐसे नागपुर का जय जयकार हो। आगे बोल रहे हैं ए भाई लुगु गिरी गगारी पैनारे रे जय जय nagpuri. देखिए यहाँ पर समझिएगा, ए भाई लुगु गिरी, लुगु, लुगु गिरी किसको बोल रहे हैं? गिरी कहते हैं पहाड़ को, तो लुगु बुरु, बुरु भी क्या कहते हैं nagpuri में, बुरु कहते हैं पहाड़ को। तो लुगु गिरी का जो कह रहे हैं ना, ये लुगु बुरु है, लुगु बुरु घंटा बाड़ी है, आप सुने होंगे, ये बोकारो जिला में है। तो यहाँ पर थोड़ा सा पहाड़ का बात, ऐतिहासिक पहाड़ों के बारे में बताया जा रहा है कि यहीं पर लुगु गिरी है, यानी कि लुगु बुरु घंटा बाड़ी है जो कि बोकारो जिले में है। गगारी पैनारे रे, ये गगारी पहाड़ कहाँ है? ये ओरमांझी रांची में है। तो क्या बोल रहे हैं कि यहीं पर लुगु गिरी भी है और गगारी पहाड़ भी है, यानी कि लुगु पहाड़ है और गगारी पहाड़ भी है। गगारी पहाड़ ओरमांझी रांची में है, जहाँ की बाबा भोलेनाथ का मंदिर है। तो यहाँ पर दो पहाड़ों का नाम आया है, लुगुगिरी और गगारी। याद रखिएगा ये दोनों पहाड़ है, हो सकता है आप लोगों को बतलाया नहीं गया होगा।
जय जय नागपुरे, और ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। तो यहाँ तक आप समझ गए होंगे। अब आगे देखते हैं। लक्ष्मी नारायण बंसी धरे बिजुलिया गुडू परे, मदन मोहन बोड़िया रे जय जय नागपुरे, ए भाई ठाकुर गाँवे भवानी शंकर रे जय जय नागपुरे। देखिए, लक्ष्मी नारायण बंसीधर बिजुलिया गुड्डू परे, कहने का अर्थ है कि रांची के बिजुलिया में क्या है, लक्ष्मी नारायण का मंदिर भी है। यहीं छोटा नागपुर में के रांची में क्या है, रांची के बिजुलिया में लक्ष्मी नारायण का मंदिर भी है। मदन मोहन बोड़िया रे, और बोड़िया में मदन मोहन मंदिर है, इसको हम पढ़ा भी चुके हैं अलग से। जय जय नागपुरे, और ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। ए भाई ठाकुर गाँवे भवानी शंकर रे जय जय नागपुरे। तो ठाकुर गांव में, जो कि ये भी रांची में है, वहाँ भी माँ भवानी शंकर का, ठाकुर गांव में भी क्या है, भवानी शंकर का मंदिर है। तो क्या कह रहे हैं कवि कि यहाँ पर भवानी शंकर का भी मंदिर है ठाकुर गांव रांची में। जय जय नागपुरे, और ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। एक बार और समझ लीजिए कि यहीं पर क्या है, लक्ष्मी नारायण बंसीधर मंदिर है जो कि बिजुलिया रांची में है। मदन मोहन बोड़िया मंदिर भी है रांची में, जो कि रांची कांके में है। जय जय नागपुरे, ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। ए भाई ठाकुर गांव में भवानी शंकर रे, और ठाकुर गांव रांची में भी क्या है, भवानी शंकर का मंदिर है। आगे देखते हैं, हुंडरू गौतम धारे दसम कर निर्झरे, हनुमान अंजनी नगरे रे जय जय नागपुरे, ए भाई टांगीनाथ त्रिशूल सहारे रे जय जय नागपुरे। हुंडरू गौतम धारे यानी कि गौतम धारा, दसम, दसम ये सब क्या है, निर्झरे कहते हैं झरना को। तो झार छोटा नागपुर में कौन कौन से झरने हैं, फॉल है, घाघ है, तो यहाँ किसके किसके बारे में चर्चा हुआ है, हुंडरू का, गौतम का और दसम फॉल का। फॉल कहते हैं हम लोग, हुंडरू, गौतम और दसम झरना का यहाँ पर बात हो रहा है कि कवि कह रहे हैं कि यहाँ पर हुंडरू, गौतम धारा और दसम झरना भी है, घाघ भी है। अंजु हनुमान अंजनी नगरे रे जय जय नागपुरे, क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पर अंजन ग्राम भी है, अंजन ग्राम या अंजन नगर भी है यहीं पर। अंजन नगर आप जानते हैं जो कि गुमला में है, जिसको भगवान हनुमान जी का जन्म स्थल माना जाता है। तो कवि क्या कह रहे हैं कि यहीं पर अंजन ग्राम भी है जो कि भगवान हनुमान जी का जन्म स्थल है। जय जय नागपुरे, और ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। ए भाई टांगीनाथ त्रिशूल सहारे रे, और जय जय नागपुरे। कवि कह रहे हैं कि यहीं पर टांगीनाथ मंदिर भी है जो कि गुमला जिले में है। टांगीनाथ मंदिर कहाँ है, गुमला जिले में है। तो टांगीनाथ का त्रिशूल भी है यहीं पर। कह रहे हैं कवि कि टांगीनाथ का त्रिशूल वाला मंदिर भी कहाँ है, यहीं पर है, छोटा नागपुर में है। ऐसे नागपुर की जय जयकार हो।
तो समझ गए होंगे आप। आगे चलते हैं। देव देवी जी देवड़ी प्यारे प्यारे हापा मुनि महा मायास्वरे मछिंद्र मछिंदर हीरा के भंडारे रे जय जय नागपुरे। ए भाई रांची के पहाड़ी मनोहरे रे जय जय नागपुरे। देखिए यहाँ पर देवजी देवड़ी प्यारे प्यारे कह रहे हैं कि यहाँ पर देवड़ी मंदिर भी है देवी का, जो कि बहुत ही प्यारा प्यारा है। देवड़ी मंदिर आप लोग हमेशा न्यूज में देखते होंगे, धोनी हमेशा जाते हैं, तमाड़ में है रांची में। तो यहीं पर क्या बोल रहे हैं कि देवी देवड़ी मंदिर भी है, बहुत प्यारा प्यारा देवड़ी मंदिर भी है। इसके अलावा महामाया मंदिर भी है। महामाया मंदिर कहाँ है? ये हापा मानी गुम हापा मुनि हापा मुनि गुमला में है। तो कवि क्या कह रहे हैं कि यहाँ पर देवड़ी मंदिर है, बहुत प्यारा प्यारा देवड़ी मंदिर है। इसके अलावा महामाया मंदिर भी है जो कि हापा मुनि गुमला में है। मच्छिंदर हीरा के भंडारे रे, और यहीं पर हीरो का भंडार है इस छोटा नागपुर, ये नागपुर में। और ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। ए भाई रांची के पहाड़े मनोहरे रे, और क्या कह रहे हैं कवि कि ए भाई रांची का जो पहाड़ है वो बहुत ही मनोहर है, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही मनोरम है। जय जय नागपुर है, और ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। पालकोट खुखरापुरे चुटिया कर राम मंदिरे पलामू कर कलुआ पहाड़े रे जय जय नागपुरे। ए भाई सियासन अशोक नगरे रे जय जय नागपुरे। तो देखिए यहाँ पर पालकोट, खुखरापुर और चुटिया और चुटिया का राम मंदिर, इसके बारे में बताया गया है कि पाल यहीं पर पालकोट है, खुखरा है और चुटिया का राम मंदिर है। पालकोट, खुखरा और चुटिया ये सब क्या थे? नागवंशी राजाओं की राजधानियाँ थी। पालकोट, खुखरा और चुटिया ये सब नागवंशी राजाओं की राजधानियाँ थी। तो यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि यहीं पर पालकोट है, खुखरापुर है और चुटिया का राम मंदिर भी है। पलामू कर कलुआ पहाड़े रे जय जय नागपुरे, और पलामू का कोल्हुआ पहाड़, अब कोल्हुआ पहाड़ चतरा में पड़ता है, याद रखिएगा। तो लेकिन यहाँ पर पलामू कर कोल्हुआ पहाड़े रे यानी कि कोल्हुआ पर्वत के बारे में बता रहा है जो कि चतरा में है। तो यहीं पर पलामू का कोल्हुआ पहाड़ है, पहाड़ भी है। ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। कवि कह रहे हैं कि यहीं पर पालकोट, खुखरा और चुटिया का राम मंदिर है। इसके अलावा पलामू का चतरा का कोल्हुआ पहाड़ भी है और ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। ए भाई सियासन अशोक नगरे रे जय जय नागपुरे। यहाँ पर अशोक नगर का बारे में, उसका सियासन के बारे में बात हो रहा है कि वहाँ पर एक बहुत अच्छे तरह से ये नगर बसाया गया है, तो उसका थोड़ा सा विशेषता को बतलाया गया है कि अशोक नगर का विशेषता को, और ऐसे नागपुर की जय जयकार हो।
जयनाथ जय गावे सभे तीर्थ सिर नावे। जयनाथ यहाँ पर कवि अपने बारे हैं कि अपने बारे कह रहे हैं कि जयनाथ क्या करते हैं, जय जयकार गाते हैं और सभी तीर्थ क्या करते हैं, सभी तीर्थ सर झुकाते हैं। सिर नावे, नावे कहते हैं झुकाना को, और सभी अपना सर झुकाते हैं। झारखंड नागपुरे गावे रे जय जय नागपुरे। और झारखंड का नागपुर का गांव में क्या करते हैं, सभी अपना सर झुकाते हैं और जयनाथ क्या करते हैं, जय जयकार गाते हैं और सभी अपना इस तीर्थ स्थल पर सर झुकाते हैं और झारखंड के नागपुर के प्रत्येक गांव अपना सर झुकाते हैं। जय जय नागपुरे। और ये सारे क्या करते हैं, झारखंड ये नागपुर की जय जयकार करते हैं। ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। ए भाई सुधा बिंदु सुख कारे रे जय जय नागपुर नागपुरे। यहाँ पर समझिएगा, सुधा कहते हैं किसको कहते हैं, अमृत को। सुधा कहते हैं अमृत को, बिंदु कहते हैं बूंद को। आप लोग पढ़े भी होंगे आईएससी में या साइंस में आप लोग पढ़े होंगे, जल बिंदु, हिम बिंदु, ऐसा आप लोग साइंस में पढ़े होंगे। तो क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कवि, कहना क्या चाह रहे हैं देखिएगा। ए भाई सुधा बिंदु सुख कारे रे, कहने का अर्थ है कि इसी नागपुर में हम लोगों को अमृत का बूंद का सुख प्राप्त होता है। कवि कह रहे हैं कि इसी नागपुर में हम लोगों को अमृत का बूंद का सुख का प्राप्ति होता है। जय जय नागपुर है, और ऐसे नागपुर की जय जयकार हो। तो यहाँ पर कविता समाप्त हो गया। I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा अच्छे से। अब क्वेश्चन आंसर देखेंगे। और अगर आप ये क्वेश्चन आंसर पाना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सअप नंबर भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं झारखंड वंदना। झारखंड वंदना पद्य रचना का लेखक कौन है? क्या तो झारखंड वंदना पद्य रचना के लेखक कौन है? मृत्युंजय नाथ शर्मा। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, मृत्युंजय नाथ शर्मा कर कौन रचना bankevra भाग 1 में संकलित है? तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है। तो क्या होगा, मृत्युंजय नाथ शर्मा का कौन सा रचना bankevra भाग 1 में है? तो झारखंड वंदना। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, झारखंड प्रदेश में का बरे कर बात करल जाए है? बरेक यानी कि जलना हम बताए हैं। तो झारखंड प्रदेश में हीरा, मणि, मोती इन सभी का बरने का यानी कि जलने का, चमकने का बात किया गया है। तो सही आंसर क्या होगा? देवल सौभे। अगला प्रश्न है, झारखंड कविता में कौन मुड़हर कर बात करल जाए है? झारखंड वंदना कविता में कौन मुड़हर का बात किया गया है? वैसे तो झारखंड में तीन मुड़हर पहाड़ है, लेकिन यहाँ पर सुतियांबे का बात किया गया है और फन्नी मुकुट राय का बात किया गया है, जिन्होंने सुतियांबे को अपना राजधानी बत-, बनाया था। और पूछेगा कि नागवंशियों की पहली राजधानी कौन थी? तो सुतियांबे थी। और अंतिम राजधानी कौन थी? तो रातू।
अगला प्रश्न है, कौन गांव में भवानी शंकर बताल जाए है? तो भवानी शंकर का मंदिर कहाँ है? ठाकुर गांव में। सही आंसर होगा ठाकुर गांव में। अगला प्रश्न है, झारखंड वंदना पद्य रचना में कौन घाघ कर चर्चा करल जाए है? तो झारखंड वंदना पद्य रचना में कौन घाघ, किस झरने का चर्चा किया गया है? तो हुंडरू, गौतम और दसम, इन सभी का चर्चा किया गया है। तो सही आंसर होगा देवल सौभे। अगला प्रश्न है, कौन नागवंशी राजा का नाम झारखंड वंदना कविता में आया है? तो किस नागवंशी राजा का नाम झारखंड वंदना कविता में आया है? यह है फनी मुकुट राय। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। झारखंड में कै ठो मुड़हर पहाड़ है? बहुत बार बताएं, झारखंड में तीन मुड़हर पहाड़ है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। झारखंड में कौन मुड़हर पहाड़ है? झारखंड में कौन सा मुड़हर पहाड़ है? तो झारखंड में तीन जगह मुड़हर पहाड़ है। कहाँ कहाँ है? सुतियांबे में, खुखरा में और नगर सीसई में। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी देवल सौभे। झारखंड वंदना रचना में कौन पहाड़ के मनोहर बताल जाए है? झारखंड वंदना रचना में किस पहाड़ को मनोहर, बहुत ही सुंदर मनोरम बतलाया गया है? तो ये रांची पहाड़ को बतलाया गया है। सही आंसर होगा रांची। अगला प्रश्न है, अंजनी नगरे, जिसे कि अंजन ग्राम भी कहा जाता है, का संबंध केकर से आया है? क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि अंजनी नगर जो है अंजन ग्राम का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है हनुमान, भगवान हनुमान जी से, जिसको वहाँ उनका जन्म स्थल माना जाता है अंजन ग्राम गुमला को। झारखंड वंदना में केकर जय जयकार करल जाए है? झारखंड वंदना में किसका जय जयकार किया गया है? तो नागपुर का। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी नागपुर का। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और जो लोग अभी तक पीडीएफ ग्रुप से नहीं जुड़े हैं वो जल्दी से जुड़ जाएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि लोगों को ये वीडियो पहुंचे। Thanks for watching.